Hello friends, happy new year to all. Hope कि आप सब अच्छे होंगे। आज की रेसिपी शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज हम बनाने जा रहे हैं पोटैटो mozzarella balls. तो उसके लिए मैंने पोटैटोज़ और मोज़रेला के क्यूब्स और सॉल्ट, ब्लैक पेपर सब ले लिए। मैंने आपको और आसान करने के लिए ये इंग्रेडिएंट्स बना दिए हैं। सबसे पहले तीन बड़े आलू लूँगी मैं और उसके बाद उसको मैं अच्छी तरह से मैश कर लूँगी। मैं स्पून की हेल्प ले रही हूँ, आप अपने हिसाब से मैशर का भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छी तरह से इसको प्रेस करना है ताकि ये अच्छे से प्रेस हो जाए। आप देख सकते हैं ये हमारे पोटैटो अच्छी तरह से हो गए हैं। और इसके बाद मैं इसमें वन टेबल स्पून सॉल्ट का डालूँगी। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और इसके बाद one fourth table spoon black pepper का डालूँगी। और इसके बाद मैं वन फोर्थ टेबल स्पून ही ऑरिगेनो का डालूँगी और टू और चिली फ्लेक्स का डालूँगी। ये बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छी डिश है, मेरी बेटी ने तो बहुत ही पसंद से खाई है। आप देख सकते हैं। अब मैं टू टेबल स्पून इसमें मैदे का ऐड करूँगी और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेना है। ये सभी चीज़ें इसके हमने ऐड किए हैं और आप अच्छे से इसका मिक्स करके एक अच्छा डो रेडी करना है। और इसके बाद मैंने इसमें टू टेबलस्पून सूजी का डाला है। सूजी से ही होगा कि हमारे रोल क्रंची हो जाएंगे, क्रिस्पी होंगे। एक अच्छा डो रेडी कर लेना है हमने। आप देख सकते हैं डो रेडी है। इसके बाद हम छोटे छोटे बॉल बनाएंगे। इसके बॉल बना के इसको प्रेस करेंगे। थोड़ी मैंने डस्टिंग भी की है, आप भी कर सकते हैं। मैदे की डस्टिंग करने के बाद इसके अंदर मोज़रेला का क्यूब मैंने ऐड ऑन किया है और इसके बाद इसको फिक्स कर दिया है और एक स्मूथ बॉल रेडी कर ली है। लुक, ये हमारी बॉल रेडी हो चुकी है। ऐसे ही सारे डो की हमें ऐसी balls रेडी कर लेनी है, ना ज़्यादा बड़ी ना ज़्यादा छोटी। हाँ, देख सकते हैं मैंने सभी डो डो का ये balls रेडी कर ली है और मैंने पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें एक एक करके ये balls मैं डालूँगी। मैं ये लो फ्लेम पे बना रही हूँ, आप भी लो फ्लेम पे ही बनाइए। इससे ये होगा कि हमारे पोटैटो रोल जलेंगे नहीं और अंदर तक पक जाएंगे। नहीं तो अगर हम हाई फ्लेम पे बनाएंगे तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और बाहर से जल जाएंगे। गोल्डन टिल गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हमें फ्राई करना है।
मैंने सभी को टर्न ऑन कर दिया है, ये गोल्डन हो चुके हैं। हमें गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई करना है। थोड़ी देर और इसको पकाएंगे, पाँच सेकंड तक पकाएंगे और हम इसे लो फ्लेम पे ही पकाएंगे, मीडियम फ्लेम। ये देखिए हमारे balls रेडी हो चुके हैं, ready to eat.
Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss you, but I know you miss your old self.